हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं Tech Guide. अगर आपका बजट 15000 के नीचे है और सेल के दौरान अगर आपको एक स्मार्टफोन खरीदना है, कितने ऑफर लगेंगे नहीं लगेंगे सब कुछ अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को पूरा देख लो, सब कुछ आपका भाई आपको बता देगा। हालांकि पीडीएफ अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है, जो हमने पूरे रिसर्च करके आपको दिया है, तो जा करके डाउनलोड कर लेना और उसके थ्रू अगर आप कुछ भी बाय करोगे ना तो बेस्ट ही प्रोडक्ट आपको मिलने वाला है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना। तो सब कुछ मैंने अच्छे से रिसर्च किया है और पहला जो फोन मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ वो है दोस्तों CMF phone one. अब ये जो फोन है ना, इसमें आपको पीछे की तरफ से वेगन लेदर मिल जाता है। डिजाइन इसकी नो डाउट काफी अच्छी है। ये जो फोन है ना, लॉन्च हुआ था शायद पंद्रह या सोलह हजार की कीमत में। और यहाँ पर जो सबसे ज्यादा हाईलाइटिंग फीचर है ना, वो है इसका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस। भाई कोई भी ब्लोटवेयर ये सब आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफी अच्छी मिलती है, एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है। एंड यहाँ पर से ना आपको डायमेंसिटी 7300 का प्रोसेसर मिलता है, तो गेमिंग भी आप डिसेंट लेवल पे कर सकते हैं। एक दो चीज है, जैसे इसके अंदर ना आपको जो थ्री पॉइंट फाइव एम जैक है वो देखने को नहीं मिलेगा, एंड सिंगल स्पीकर है, तो वो चीज का ध्यान रखना। एक और चीज है, बॉक्स के अंदर ना आपको कोई भी एडाप्टर नहीं मिलता है, तो ये भी एक पॉइंट है। हालांकि इसके पूरे फीचर्स आप देख लो। अब देखो आपके लिए ना थोड़ा सा गुड न्यूज भी है। वैसे हाँ, इसकी जो नॉर्मल कीमत है ना वो पंद्रह हजार रुपया है। अच्छी बात यह है कि वन थाउजेंड का नॉर्मल डिस्काउंट दे दिया जा रहा है, इसके लिए आपको कार्ड लगाने की जरूरत नहीं है, तो डायरेक्टली ये फोन चौदह हजार की कीमत में मिल जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड होगा या डेबिट कार्ड भी होगा ना, तो आपको अच्छे डिस्काउंट मिल रहे हैं, क्योंकि सारे डेबिट कार्ड पे जनरली मैंने देखा वन थाउजेंड का डिस्काउंट लग जा रहा है। तो उस हिसाब से ये तेरह हजार की कीमत में ये फोन आपको देखने को मिल जाएगा, तो अच्छा डील बन जाता है। लेकिन हाँ, रुक जाओ भाई, अगर आप तेरह हजार में खरीद लोगे तो नुकसान अगेन आपको हो जाएगा, क्योंकि एडाप्टर तो मिला नहीं है। एंड पीडी चार्जिंग को ये सपोर्ट करता है भाई। अगर आप नॉर्मल किसी चार्जर से चार्ज करोगे ना, बहुत स्लो चार्ज होगा। तो उस केस में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके ना एक कॉम्बो ऑफर मिल रहा है, जहां पर से थर्टी थ्री what का क्विक चार्जर जो होता है CMF की तरफ से, वो आपको थोड़े पैसे लगा करके ही मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। एंड इस चीज को भी अगेन मैंने चेकआउट पेज तक ले जा करके देखा, लगभग दो तीन सौ रुपये आपसे लेंगे एक्स्ट्रा, और आपको एक एडाप्टर भी मिल जाएगा जो कि पीडी चार्जिंग को सपोर्ट करता है भाई। तो ये कॉम्बो ऑफर जरूर लगा लेना, अब कब तक रहेगा वो मुझे नहीं पता, वैसे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अब जो नेक्स्ट फोन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं ना, वो गेमिंग के हिसाब से बहुत ज्यादा अच्छा रहने वाला है। ये है दोस्तों Realme का Narzo 70 Turbo, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है भाई। इसके अंदर ना डायमेंसिटी 7300 एनर्जी प्रोसेसर मिलता है, 90 FPS का ब्रांड क्लेम करता है कि आपको गेमिंग करा देगा, बट जनरली मैंने देखा है 60 FPS के ऊपर मिल जाता है। एंड अच्छी बात यह है कि थ्री पॉइंट फाइव एम जैक आपको देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की क्वालिटी भी हमने चेक किया था भाई, अच्छा निकल के आया था। एंड इनफैक्ट इसके पूरे डिटेल्स अगर आपको देखने होंगे तो अनबॉक्सिंग वीडियो को देखना, आपको ज्यादा अच्छा से समझ में आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर ना कार्ड है आपके पास नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको चाहो तो आराम से चेकआउट कर सकते हैं। वैसे इसके पूरे फीचर्स आप देख लो यहाँ पर, अगर आप वीडियो को पॉज करके देखना चाहते हैं देखना, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। वैसे सिक्स वन का वेरिएंट अगर आप देखते हैं ना तो ये सत्रह हज़ार पे मिल रहा है भाई। लेकिन अच्छी बात यह है कि दो हज़ार का आपको कूपन डिस्काउंट दे दिया गया है, तो उस हिसाब से ये फ़ोन इफेक्टिवली पंद्रह हज़ार की कीमत में मिलेगा। एंड उस हिसाब से अगर आपको गेमिंग के हिसाब से भी देखना था ना तो आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि इसका अलग अलग कलर भी आता है, जो भी आपको पसंद है आप अपने अकॉर्डिंग बाय कर लेना। और यहीं पर से अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो फिर आप ये Realme का पी वन फाइव जी को खरीद सकते हैं दोस्तों, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे पे ये लिस्टेड है। ऐसे ये भी जो लॉन्च हुआ था ना पंद्रह सोलह हज़ार की कीमत में मिल रहा था, तो अभी भी ऑफर में आपको अच्छे डिस्काउंट मिलेगा। फीचर्स आप देख लो, यहाँ पर भी थ्री पॉइंट फाइव एम जैक मिल जाता है, गेमिंग आप कर सकते हैं, एमोलेड डिस्प्ले है। ओवरऑल फोन को मैंने टेस्ट किया भाई, अच्छा एक्सपीरियंस आपको करा देता है। इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर से ना वन थाउजेंड का डिस्काउंट आपको डेबिट कार्ड पे भी मिल जाएगा, तो आप चाहो तो चेकआउट करके इसे तेरह हज़ार की कीमत में खरीद सकते हैं। एंड उस हिसाब से वैल्यू फॉर मनी है, आप इसको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो ये जो दो फोन्स मैंने आपको सजेस्ट किया ना, ये गेमिंग ये सबके हिसाब से भी बहुत अच्छा है एंड अकॉर्डिंगली आप डिसीजन बना सकते हो मेरे अनबॉक्सिंग वीडियो को देखने के बाद। अब जो नेक्स्ट फोन मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ वो अगेन बहुत ज्यादा डिस्काउंट में आपको देखने को मिल रहा है और ये Amazon पे आपको मिल जाएगा, Samsung का गैलेक्सी एम थर्टी फाइव फाइव जी। अब देखो इसकी लुक्स ये सब भी आपको अच्छी देखने को मिलती है, डिजाइन अच्छा है। यहाँ पर से आपको देखने को मिल जाएगा जो एक्सिनोस का प्रोसेसर है वो वही एक पॉइंट है इसका थर्टीन एटी वाला। तो वो एक अगर आप गेमिंग के पर्पज से देख रहे हैं तो थोड़ा सा वीकर साइड रहेगा, बट सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा है, कैमराज इसके अच्छे हैं, एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, ये सारा चीज़ इसका बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेकिन यहाँ पर ना सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है ना कि डिस्काउंट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। पंद्रह या सोलह हज़ार पे बहुत दिन पहले ना ऑफर लगा के मिल रहा था, बट अभी मैं देख रहा था कि भाई यहाँ पर से ना इसकी कीमत पंद्रह हज़ार कर दी गई है। एंड ऊपर से अगर आपके पास एस बी आई का एटीएम कार्ड भी होगा ना तो आप इसमें बारह सौ पचास रुपये का डिस्काउंट ले सकते हैं। तो भाई इंसेन ऑफर है, डेफिनेटली आप देख लेना। लेकिन हाँ, इसके अंदर ना चार्जर आपको बॉक्स के अंदर नहीं मिलता है, तो अगर कभी भी ऑफर में मिल जाता है, कई बार ना दो सौ निन्यानवे में आ जाता है, तो अगर मिलता है तो आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं उसको। एंड फाइनली एक और फोन है जो कि अगेन आपको ना कार्ड ऑफर लगा करके मिलेगा पंद्रह हजार की कीमत में, लेकिन इसका डिस्प्ले भाई बहुत ज्यादा अच्छा है, लुक्स भी अच्छी है एंड यहाँ पर स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर मिल रहा है। मैं बात कर रहा हूँ POCO X six five G को लेकर के, जहां पर से आपको मैं ना इसके फीचर्स दिखा देता हूं, आप क्लियरली देख सकते हैं। अच्छी बात यह है कि eight G B RAM, two fifty six G B का स्टोरेज मिलता है। तो अगर आप बाकी जो फोन्स मैंने आपको बताया ना उसको अगर आप खरीदने जाओगे तो उसके लिए हायर वेरिएंट खरीदना होगा, पैसे ज़्यादा लग जाएंगे, तो ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। उस केस में आपको 1.5 के एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है भाई, डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। एंड यहाँ पर से मैं चेक कर रहा था कि इसकी कीमत सोलह हज़ार है, तो ये वीडियो पंद्रह हज़ार वाला है। अगर आप सोलह हज़ार के हिसाब से देख रहे हैं तो एक हज़ार तो आपका एक्स्ट्रा लग गया, बट यहाँ पर से टेंशन नहीं लेना है क्योंकि वन थाउजेंड का ना आपको बैंक के कार्ड पर डिस्काउंट मिल जाएगा, तो क्रेडिट कार्ड आप अपना यूज़ कर सकते हैं एच डी एफ सी का अकॉर्डिंगली। एंड then फिर आपको पंद्रह हज़ार की कीमत में ये फोन मिलेगा, क्योंकि जब लॉन्च हुआ था ना तो बीस हज़ार के आसपास मैंने खुद इसको बाय किया था फ्लिपकार्ट के ऊपर से, तो भाई डिस्काउंट काफ़ी अच्छा है, डेफिनेटली आप इसको भी देख सकते हैं अगर आपके लिए प्रायोरिटी रखता है डिस्प्ले की क्वालिटी। एंड ओवरऑल अगर आपको two fifty six G B variant भी चाहिए होगा तो बाकी ब्रांड से ना आपको सस्ते प्राइस में देखने को मिल जा रहा है। तो मैंने आपको पंद्रह हज़ार के नीचे आने वाले बेस्ट स्मार्टफोन सजेस्ट किया और साथ ही साथ बैंक के ऑफर्स भी लगा करके दिखा दिए ताकि आप इजीली चेकआउट कर पाओ। तो इस बात के लिए ना अप्रिशिएट करना वीडियो को लाइक करके। एंड चीट शीट अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है जिसमें हमने बहुत ही अच्छे से रिसर्च करके अलग अलग प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको दिए हैं, तो उनको आप ज़रूर देख लेना, बहुत हेल्प होता है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है कमेंट कर लेना। वीडियो अच्छा लगा लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नहीं होंगे सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.